अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ 3 डिलीशियस सूजी से बनने वाली रेसिपीज़, जिसमें बनाएंगे सूजी के rasgulle, साथ ही बनाएंगे बेहद सॉफ्ट और बेहद टेस्टी सूजी के dahi wade, और इसके साथ ही हम बनाने वाले हैं यूनिक स्टाइल से सूजी का हलवा जो आज से पहले आपने नहीं खाया होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले मैं यहाँ पर ले रही हूँ 1 कप शुगर, यानी कि 250 ग्राम के बराबर ये शुगर है, जिसमें हमें डालना है 1.5 कप पानी। 1 कप हमने शुगर ली है और 1.5 कप हम डाल रहे हैं पानी। तो इसका मेजरमेंट आपको याद रखना है। गैस की फ्लेम हम ऑन कर देंगे और बराबर चलाती हुई चीनी को घुलने तक पका लेंगे। और जैसे ही चाशनी में बॉयल आना शुरू होगा हम डाल देंगे 1/4 टीस्पून के बराबर इलायची का पाउडर, जो कि चाशनी में बहुत अच्छा सा फ्लेवर देगा। अब आपको सूजी के रसगुल्लों की चाशनी बनाने के लिए ज़्यादा झंझट की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप इस चाशनी को स्लो फ्लेम पर पकाइए 4 से 5 मिनट के लिए बस। इससे ज़्यादा कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। चाशनी एकदम परफेक्ट बन के तैयार होगी और चाशनी को बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। जैसे ही चाशनी में एक हल्का सा चिपचिपापन आने लगे, आप समझ लीजिए कि चाशनी जो है वो बनकर एकदम तैयार है। 4 से 5 मिनट जैसे ही आपकी चाशनी पक जाए, गैस की फ्लेम आप ऑफ कर दीजिए। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ आधा कप सूजी। फ्रेंड्स, आपको ये ट्रिक फॉलो करना है कि सूजी अगर आपकी मोटे दाने की है या फिर बारीक दाने की, सूजी कैसी भी हो आपको सूजी को पीसना है। यानी कि हमें सूजी का एक फ़ाइन पाउडर बना लेना है, जो कि आप देख सकते हैं मैंने सूजी को पीस लिया है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब मैंने लिया है यहाँ पर एक पैन। पैन में हमें डालना है 1 कप दूध। अगर हम सूजी के rasgulle बनाते हैं तो अगर हमने आधा कप सूजी ली है तो 1 कप दूध लेना पड़ेगा, और अगर 1 कप सूजी है तो 2 कप दूध लेना पड़ेगा। जितनी आप सूजी लें उससे डबल दूध चाहिए हमें। तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ आधा टीस्पून के बराबर देसी घी। घी को हम दूध में अच्छे से मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स, जो सूजी के rasgulle हैं उनकी रेसिपी बहुत ज़्यादा सिंपल होती है, लेकिन आप इनके सारे टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करेंगी तो rasgulle भी एकदम परफेक्ट सॉफ्ट बनके तैयार होंगे। अब जैसे ही दूध में बॉयल आना शुरू होगा हम इसमें मिक्स कर देंगे 5 से 6 इलायची का पाउडर, जो कि पिसा हुआ होना चाहिए। और उसके बाद हमें मिक्स करना है सूजी, जो कि हमने ऑलरेडी पीस के रखी है। अब आपको यहाँ पर एक टिप को फॉलो करना है कि जब आप दूध में सूजी को मिक्स करें उस टाइम आप गैस की फ्लेम को स्लो रखें और जो स्पैचुला वगैरह आप लें उसको फ्लैट लें, ताकि कोई भी लम्स अगर दूध में और सूजी में मिक्स करते टाइम पड़ता है तो आप इसको अच्छे से प्रेस करते हुए उस लम्स को रिमूव कर लें। हम यहाँ पर जो रसगुल्लों का डो है वो तैयार कर रहे हैं, तो आपको क्या करना है कि आपको डो एकदम स्मूथ टेक्सचर का बनके रेडी हो, उसके लिए आपको जो हाथ है वो थोड़ा सा जल्दी जल्दी से चलाना है ताकि कोई भी लम्स ना पड़े। और इस तरह से आप प्रेस करते हुए डो को मिक्स करते जाएं और गैस की फ्लेम इस टाइम आप स्लो रखिए जब तक कि सारा डो सिमट कर एक जगह नहीं आ जाता।
तीसरी टिप मैं आपको यहाँ पर ये बताना चाहूँगी कि जब भी आप सूजी का rasgulla बनाते हैं, अगर आपका डो थोड़ा भी हार्ड होता है तो आप थोड़ा सा दूध और ऐड कर सकती हैं, क्योंकि अगर डो आपका हार्ड होगा तो आपके जो रसगुल्ले हैं वो भी काफ़ी हार्ड बन के तैयार होंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जो डो है रसगुल्लों का वो रेडी है। गैस की फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और सारे डो को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। चौथी टिप्स एंड ट्रिक्स आपको यहाँ पर ये फॉलो करना है कि जब भी आप सूजी के रसगुल्ले बनाएं, जो डो है आपको वो कंप्लीट ठंडा नहीं करना है। अगर आप डो को कंप्लीट ठंडा कर देंगी तो आपके जो रसगुल्ले हैं वो अच्छे नहीं बनेंगे। तो आपको क्या करना है, जैसी सूजी थोड़ी सी ठंडी हो जाए अब आप इसको इस तरह से मल लें 2 से 3 मिनट के लिए, ताकि जो डो है वो और अच्छे से स्मूथ हो जाए। अगर आपको इस टाइम भी लगता है कि डो थोड़ा सा हार्ड हो रहा है तो आप थोड़ा सा दूध यहाँ पर मिला सकती हैं, 1 से 2 टीस्पून के बराबर। डो है थोड़ा सा सॉफ्ट होना चाहिए, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होना चाहिए। 2 से 3 मिनट के लिए आप इस तरह से यहाँ पर मल लीजिए। 2 से 3 मिनट में ही जो डो है वो काफ़ी स्मूथ हो जाएगा। अगर डो आपका थोड़ा बहुत भी चिपकता है तो थोड़ा सा आप घी भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए काफ़ी स्मूथ सा सॉफ्ट डो यहाँ पर बनकर एकदम रेडी है। फ्रेंड्स, जो डो है वो अभी भी थोड़ा सा गर्म है, तो हमें फटाफट से सारी गुलाब जामुन को यहाँ पर रेडी करना है, जिसके लिए हमें लेना है छोटे छोटे से डो के पोर्शन। अब आप चाहें तो छोटे बड़े कैसे भी रसगुल्ले अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बना सकती हैं। तो फटाफट से आपको छोटे छोटे से पोर्शन लेना है डो से और इस तरह से गुलाब जामुन को रेडी कर लेना है। तो ये देखिए कितनी एकदम क्रैक फ्री जो रसगुल्ले हैं वो यहाँ पर बनके तैयार हैं। बस हमें इनको फ्राई करना है। तो फ्राई करने का प्रोसेस ये है कि जो ऑयल है वो मीडियम हॉट होना चाहिए। और फ्रेंड्स, ये पांचवी टिप्स है कि जब भी आप रसगुल्लों को फ्राई करें तेल बहुत ज़्यादा हॉट नहीं होना चाहिए और मीडियम हॉट ऑयल में हम सारे रसगुल्लों को डाल देंगे। अगर आप रसगुल्ले फ्राई करने में बहुत जल्दी करेंगी तो उनके अंदर गुठली पड़ जाएगी, और अगर आप इनको बिल्कुल स्लो या फिर मीडियम फ्लेम पर आहिस्ता आहिस्ता से फ्राई करती हैं तो आपकी जो गुलाब जामुन है वो काफ़ी जालीदार भी बनेंगे और जो गुठली है वो भी अंदर नहीं पड़ेगी और काफ़ी सॉफ्ट बनके तैयार होंगे। रसगुल्लों को हमें रिफाइंड ऑयल में फ्राई करना है, आप चाहें घी में भी कर सकती हैं, और 1 से 2 मिनट के लिए आपको रसगुल्लों को बिल्कुल भी टच नहीं करना है। 2 से 3 मिनट के बाद फ्रेंड्स आप रसगुल्लों को हल्के हाथों से बराबर चलाते हुए फ्राई करिए जब तक कि वो अच्छे से गोल्डन नहीं हो जाते, और उसके बाद हमें रसगुल्लों को डाल देना है चाशनी के अंदर।
रसगुल्ले जब भी आप चाशनी में डाल दें, चाशनी हल्की सी गुनगुनी होना चाहिए। 2 से 3 घंटे के लिए आप रसगुल्लों को ढककर रख दें और 2 से 3 घंटे के बाद जो रसगुल्ले हैं वो काफ़ी डबल भी हो जाएंगे। और ये देखिए आप कितने ज़्यादा ब्यूटीफुल और टेस्टी भी दिख रहे हैं, काफ़ी सॉफ्ट भी बनके तैयार हुए हैं। तो बस रेसिपी पसंद आई हो फ्रेंड्स तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें।
तो गाइज़ दही बड़े मैं बना रही हूँ आज सूजी के साथ, जिसके लिए मैंने लिए 1 कप बारीक वाली सूजी। अगर आपकी सूजी बहुत ज़्यादा मोटी है तो आपको पीसना है और बहुत ज़्यादा बारीक है तब भी आपको पीसना है। तो ये मैंने 1 कप सूजी ली थी, इसको मैंने बारीक करके और पीस लिया है। तो आपको देखना है कि इस तरह से बिल्कुल जो सूजी है वो एकदम बारीक हो जाना चाहिए, उसका दाना जो है वो ख़त्म होना चाहिए। तो यहाँ पर 1 कप मैंने सूजी ली थी, उसके साथ मैंने आधा कप लिया है दही। तो जिस कप से हमें सूजी लेना है उसी कप से हमें आधा कप दही लेना है। और फ्रेंड्स जिस कप से हमने सूजी लिया था उसी कप से हमें 1 कप लेना है पानी। लेकिन हम पानी को डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके। अगर हम एकदम से पानी डाल देंगे तो हो सकता है सूजी में लम्स बन जाएं, गांठें बन जाएं। तो अगर ऐसा होता है, गांठें बन जाती हैं, तो आपकी जो दही बड़े हैं वो ख़राब भी हो सकते हैं। इसलिए आप थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में पानी डालिए और अच्छे से धीरे धीरे मिक्स करते जाइए। गाइस ध्यान आपको ये रखना है कि आप 1 कप सूजी लें तो आपको सिर्फ 1 कप पानी लेना है, 1 कप से ज़्यादा नहीं लेना है। आप हो सके तो 1 कप से थोड़ा कम ले सकते हैं, लेकिन ज़्यादा बिल्कुल नहीं। दही और पानी डालने के बाद मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया, कोई भी लम्स नहीं रहना चाहिए। बैटर जो हमारा दही बड़ों का है बिल्कुल लम्स फ्री और स्मूथ होना चाहिए। तो गाइज़ यहाँ पर हमें दही बड़ों के लिए बिल्कुल लम्स फ्री बैटर तैयार करना है। अगर आपकी कोई गांठ वगैरह रह जाए उसमें तो उसको भी आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और उसके बाद हमें इस बैटर को कवर करके रख देना है कम से कम 15 मिनट के लिए। और गाइस 15 मिनट में ही जो बैटर है वो दही बड़ों के लिए एकदम रेडी हो जाएगा। तो आप यहाँ देखिए, पहले बैटर जो था वो काफ़ी पतला था, अब एकदम थिक हो चुका है। तो बस इतना ही थिक हमें बैटर रखना है। अब हम इस बैटर को कम से कम 4 से 5 मिनट के लिए किसी स्पून या हाथ से अच्छे से फेंट लेंगे। फेंटना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बैटर काफ़ी लाइट हो जाएगा, दही बड़े भी अच्छे बनेंगे। अब हमें मिक्स करना है हाफ टी स्पून भुना कुटा हुआ ज़ीरा, और मैंने 2 मिर्ची ली है, बहुत ज़्यादा बारीक काट के हमें मिक्स कर देना है। और इसके बाद 1 चम्मच हमें यहाँ पर लेना है कद्दूकस किया हुआ अदरक, और उसके बाद डालना है 2 से 3 चुटकी सोडा। आप मीठा सोडा ले सकते हैं या आप बेकिंग सोडा भी ले सकते हैं। और गाइस सारी चीज़ों को हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद आपके जो दही बड़े हैं उनका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग निकल के आने वाला है। तो इन चीज़ों को आप दही बड़ों में ज़रूर ऐड करें।
तो बस बैटर हमारा दही बड़ों के लिए एकदम रेडी है। तो चलिए करते हैं फ्राई। तो इसके लिए आप थोड़ा सा तेल में दही बड़ों का जो बैटर है उसको डाल के देख लीजिए। अगर इस तरह से ऊपर आ रहा है दही बड़े का बैटर तो समझ लीजिए दही बड़े आपके परफेक्ट बनने वाले हैं। तो बस आप इस तरह से छोटे छोटे पोर्शन में दही बड़ों का बैटर डाल लीजिए। अगर आपको ज़्यादा बड़े चाहिए तो आप ज़्यादा बैटर लेके डाल सकते हैं और अगर आपको थोड़े छोटे बनाना है तो आप थोड़ा थोड़ा बैटर लेके इस तरह से डाल सकते हैं। और मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप थोड़े छोटे छोटे ही दही बड़े बनाएं ताकि वो अंदर से अच्छे से सिकें और अच्छे से फूल के तैयार हों। दही बड़ों को तेल में डालते टाइम आप फ्लेम को मीडियम रखिए और जब आपके दही बड़े एक साइड से अच्छे से सिक जाएं तो आप इनको इस तरह से पलट दीजिए। और आपको दही बड़े मीडियम फ्लेम में ही सेकना है ताकि वो अंदर से भी सिक जाए और अच्छे से फूल सकें। अगर आप हाई फ्लेम में जल्दी जल्दी सेक लेंगे तो दही बड़े अच्छे से नहीं सिकेंगे। और गाइस, जब दही बड़े दोनों तरफ से अच्छे से लाइट गोल्डन होकर सिक जाएं तब आप उनको निकाल कर डायरेक्ट डालिए पानी में। तो आपको इसके लिए लेना है एक बोल में पानी और पानी में आपको डायरेक्ट दही बड़ों को डालना है। आपको प्लेट में निकाल के नहीं रखना है, सीधा आपको पानी में डालना है, जिससे क्या होगा दही बड़े आपके काफ़ी सॉफ्ट बनने वाले हैं। और गाइस, इसके साथ ही मैं ऊपर से डालने वाली हूँ क्वार्टर टी स्पून नमक। अगर आप चाहें तो पहले भी पानी में नमक घोल कर रख सकते हैं, उसके बाद ऊपर से आप डाल लीजिए दही बड़े। तो पानी में दही बड़े हमें रखना है सिर्फ 2 से 3 मिनट के लिए। जैसे ही ऊपर की दही बड़ों की लेयर थोड़ी सी सॉफ्ट होती है हम दही बड़ों को पानी से निकाल लेंगे। तो गाइस, 2 से 3 मिनट में ही जो दही बड़े हैं सूजी के फटाफट वाले सॉफ्ट हो जाएंगे। बस आपको हथेली के बीच में रख के इस तरह से प्रेस करना है, सारा पानी निकालना है और दही बड़ों को अपनी प्लेट में निकाल लेना है। तो देखा आपने कितना फटाफट से जो सूजी की दही बड़े हैं बन के तैयार हो जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा यम्मी भी लगते हैं। तो इसके साथ ही मैंने यहाँ पर जो दही अच्छे से बीट करके रखा है, लम्स फ्री है, इसमें हमने थोड़ा सा काला नमक भी डालना है और थोड़ा सा अगर आपका दही बहुत ज़्यादा खट्टा है तो आप यहाँ पर शुगर भी डाल लीजिए, अच्छे से मिला लीजिए। उसके बाद हम दही बड़ों के ऊपर अच्छे से दही डाल देंगे। दही डालने में कोई कंजूसी नहीं करेंगे। और गाइस, इसके बाद हमें यहाँ पर डालना है इमली की मीठी वाली चटनी। तो फ्रेंड्स, ऊपर से हमें डालना है हरी चटनी। और गाइज़, अगर आपको इमली की खट्टी मीठी चटनी की रेसिपी चाहिए तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। ऊपर से हम डालेंगे काला नमक, भुना हुआ ज़ीरा, लाल मिर्च का पाउडर, चाट मसाला, जो कि दही बड़ों के टेस्ट को काफ़ी इन्हेंस कर देगा। और ऊपर से मैं डाल रही हूँ यहाँ पर बारीक वाले सेव। ऊपर से डालना है अनारदाना। अनारदाने के बिना तो किसी भी चाट का पूरा होना ही मुश्किल है। तो गाइज़, यहाँ पर फटाफट वाले सूजी के दही बड़े बनकर एकदम रेडी है। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।
और आपका जब भी आगे से दही बड़े खाने का मन चाहे आप सिर्फ 15 मिनट में दही बड़े सूजी के बना सकती हैं। तो मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय।
हमें सबसे पहले लेना है एक मोटे पेंदे का बर्तन और उसमें डालना है 0.75 कप गुड़। तो फ्रेंड्स, आप गुड़ को कद्दूकस करके या फिर काट के भी डाल सकते हैं या फिर आप इसको कुचल के भी डाल सकते हैं। ये 0.75 कप गुड़ है जिसको हमें पैन में डाल देना है और उसके बाद डालना है जितना हमने गुड़ लिया उससे डबल पानी, यानी कि 0.75 कप हमने गुड़ लिया है तो 1.5 या 2 कप के बराबर हम यहाँ पर पानी डाल देंगे। उसके बाद आपको गैस की फ्लेम को ऑन करना है और बराबर मिक्स करते हुए हम गुड़ को पका लेंगे। देखिए यहाँ पर हमें गुड़ की कोई चाशनी नहीं बनाना है और ना ही बहुत ज़्यादा हमें पकाना है। बस जिस तरह से आपको यहाँ पर गुड़ के छोटे छोटे पीसेस दिख रहे हैं, बस जब तक ये नहीं घुल जाते तब तक हमें गुड़ को पका लेना है। तो 2 से 3 मिनट में ही गुड़ अच्छे से पानी में डिज़ोल्व हो जाएगा, घुल जाएगा और उसके बाद हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और गुड़ को हम किसी स्ट्रेनर की हेल्प से छान लेंगे ताकि जो भी कंकड़ हो या थोड़ा बहुत भी कचरा हो वो निकल जाए। वापस से मैंने पैन ले लिया है और उसको वॉश कर लिया था और इसमें डालना है हमें 2 से 3 चम्मच देसी घी। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप इस रेसिपी को देसी घी के साथ बनाती हैं तो ये हलवा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा। घी जब अच्छे से गर्म हो जाएगा इसमें हम डालेंगे थोड़े बहुत ड्राई फ्रूट्स, आप अपनी पसंद से डाल सकती हैं। मैंने काजू बादाम और किशमिश लिए, बहुत ही कम क्वांटिटी में है। आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद हो आप उसको लें और थोड़ा सा फ्राई कर लें लाइट गोल्डन होने तक। ड्राई फ्रूट्स यहाँ पर फ्राई हो चुके हैं, मैंने निकाल ली है एक बर्तन में। अब हमें लेना है 3 लौंग और 2 छोटी इलायची। इस रेसिपी में आपको लौंग ज़रूर डालना है जिससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आने वाला है सूजी के हलवे में। उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पर आधा कप सूजी। फ्रेंड्स, मैंने बहुत ज़्यादा बारीक नहीं, थोड़ी सी मोटी वाली सूजी ली है जिसे हम नॉर्मली हलवा बनाते हैं। तो बस गैस की फ्लेम आपको इस स्टेज पर स्लो रखना है और स्लो फ्लेम में कम से कम 2 से 3 मिनट के लिए हम सूजी को अच्छे से भून लेंगे। और 2 से 3 मिनट के बाद हम यहाँ पर मिलाएंगे 2 टीस्पून के बराबर बेसन। आप इस सूजी के हलवे में बेसन को मिलाकर देखिए, फिर देखिए क्या गज़ब का टेस्ट आता है। तो बस यहाँ पर मैंने 2 टीस्पून के बराबर बेसन मिला दिया है। अब हम सूजी और बेसन को बराबर चलाती हुई स्लो फ्लेम पर 5 से 6 मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। जब तक हमारी सूजी भुनती है तब तक हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। हमें लेना है एक पैन, पैन में डालना है 2 से 2.5 कप पानी। तो पानी को सिर्फ हमें यहाँ पर गर्म करना है। जैसे ही एक बॉयल आए आप उस स्टेज पर गैस की फ्लेम ऑफ कर दें। चलिए चलते हैं सूजी की तरफ। तो देखिए सूजी को भूनते हुए यहाँ पर 4 से 5 मिनट या फिर आप जब तक भून लीजिए जब तक कि सूजी लाइट गोल्डन नहीं हो जाए और बहुत अच्छी सी खुशबू आना शुरू नहीं हो जाए।
तो सूजी यहाँ पर काफ़ी अच्छे से भुन चुकी है, 5 से 6 मिनट लगे, स्लो फ्लेम पर हमें भूनना है। अब हमें क्या करना है, जो पानी हमने गर्म किया था बस स्लो फ्लेम पर उस पानी को हम धीरे धीरे करके डालेंगे और बराबर हम मिक्स करते जाएंगे। एक हाथ से आप पानी डालिए और दूसरे हाथ से आप बराबर हलवे को मिक्स करते जाइए ताकि हलवे में कोई भी लम्प्स नहीं पड़े। और इस स्टेज पर आपको याद रखना है गैस की फ्लेम स्लो रखना है। तो जितना भी पानी हमने बॉईल करके रखा था आप थोड़ी थोड़ी मात्रा में डालते जाइए। इससे आप क्या होगा कि जो भी पानी है वो सूजी अच्छे से ऑब्ज़र्व कर लेगी और सूजी में काफ़ी अच्छे से दाना भी पड़ जाएगा और ये हलवा काफ़ी सॉफ्ट बनके तैयार भी होगा। और ये हलवा आप इन सर्दियों में ज़रूर बनाइए। ये समझ लीजिए कि ये विंटर की रेसिपी है और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी मीठा भी है। तो अब हमें क्या करना है कि काफ़ी अच्छे से हलवा फूल चुका है। जो गुड़ और गुड़ को हमने पानी के साथ पका के रखा था उसको भी हम थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में डालते जाएंगे और बराबर मिक्स करते जाएंगे। तो आपको यहाँ पर भी वही प्रोसेस को फॉलो करना है कि आप जैसे ही पानी डालें अच्छे से मिक्स करें, यहाँ पर भी कोई भी लम्स सूजी में ना पड़े। अगर आप गुड़ का हलवा खाना पसंद नहीं करें तो आप गुड़ की जगह चीनी भी ले सकते हैं, लेकिन यकीन मानिए गुड़ के साथ ये हलवा मुझे चीनी से भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। और कोई भी मेहमान आपके घर आए या फिर कोई भी ओकेजन हो, आप इस हलवे को बनाकर देखिए, आपकी सब तारीफ़ करेंगे, बशर्ते आप इस हलवे को गर्मा गर्म परोसें। तो ये देखिए सारा पानी गुड़ का मैंने हलवे में डाल दिया है और जो गैस की फ्लेम है वो मैंने मीडियम पे रखी है। अब हमें हलवे को तब तक पकाना है जब तक कि हलवा कढ़ाई नहीं छोड़ दे। तो काफ़ी डिलीशियस दिख रहा है ये हलवा जो कि गुड़ के साथ हमने बनाया है और इसमें हमने बिल्कुल भी चीनी का यूज़ नहीं किया है। हलवे के टेस्ट को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पर डाल दिया है सिर्फ एक चुटकी नमक, जिससे हलवा और भी ज़्यादा टेस्टी बनेगा। अब हलवा जो है वो काफ़ी अच्छे से फूल चुका है। तो हमें क्या करना है, एक चम्मच लेना है देसी घी। घी को हम हलवे पर ऊपर से डाल देंगे और हम यहाँ पर जो हलवा है उसको 2 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर दम करेंगे। जब भी आप सूजी का हलवा बनाएं तो इस तरह से आप ऊपर से घी डालकर हलवे को दम ज़रूर करें, जिससे क्या है जो हलवा है वो काफ़ी अच्छे से फूल जाता है। और ये हलवा देखिए कितना डिलीशियस लग रहा है। सच मानिए मैंने जब इस हलवे को ट्राई किया, मैं हमेशा सर्दियों में बनाती हूँ, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और एक चम्मच जब आप बेसन मिला देंगे तो ये हलवे का जो टेस्ट है डबल ट्रिपल हो जाएगा। तो यहाँ पर जो हलवा है काफ़ी अच्छे से फूल चुका है। तो गैस की फ्लेम हम ऑफ करते हैं। फ्रेंड्स, ये यूनिक और हेल्दी हलवे की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं।